जय हिंद future officers, welcome to UPPSC Wallah. So guys, Aman Kumar Namdev आज आपका स्वागत करता है करंट का झटका सीरीज में। स्वागत करते हैं, वंदन करते हैं, अभिनंदन करते हैं। और आज हम लोग बात करने वाले हैं 27 अक्टूबर की सारी की सारी खबरों के बारे में, राइट। तो करंट का झटका सीरीज में आप सभी का स्वागत है। और ये जो भी हम पढ़ रहे हैं इसकी पीडीएफ कहाँ मिलेगी, तो अमन नामदेव सर करके एक टेलीग्राम चैनल है, आप लोग इसको ज्वाइन कर सकते हैं। यहाँ पर जो भी मैं पढ़ाता हूँ, जो भी वार्तालाप करता हूँ, वो सारा का सारा आपको मिल जाएगा टेलीग्राम चैनल पर। टेलीग्राम चैनल का नाम क्या है? अमन नामदेव सर। याद रखिएगा क्या है, सब लोग लिख दें, सब लोग कमेंट बॉक्स में एक बार लिख दीजिए अमन नामदेव सर, फिर से लिख दीजिए अमन नामदेव सर, क्योंकि कई बच्चों को अभी भी दिक्कत हो रही है कि सर ये चैनल कहाँ से खुलता है और कैसे खुलता है, तो ये आप लोग जानते हैं, राइट। चलिए, सो गुड मॉर्निंग नुसू जी, अ, निशु कुमारी, आयुष, ज्योति, अशोक भाई, एस देवेश भाई, क्या बात है। Good morning Karan Tomar ji, good morning, good morning guys. तो हम लोग आज की क्लास में क्या पढ़ने वाले हैं, देखो सबसे पहले मैं आप लोगों को उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई कुछ खबरें बताता हूं। UP news, right, news, right, Uttar Pradesh में क्या क्या हुआ, तो इन टॉपिक्स पे हम लोग आज बात करने वाले हैं, राइट। फिर इसके बाद हम लोग Indian news and international news, national news, ठीक है। आज मैं आप लोगों को काफी सारे कुछ वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज भी याद करवा दूंगा। वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज चूंकि ये न्यूज में है तो ये सब हम लोग याद करके जाएंगे, पूरे के पूरे वाइल्ड लाइफ सेंचुरीज, कौन से स्टेट में वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कौन कौन से उपलब्ध है, राइट। उसके अलावा we are going to talk about, we are going to talk about answer writing, writing, ठीक है। आंसर राइटिंग कैसे करना है, कल मैंने आप लोगों के लिए शुरुआत करी थी, सिर्फ और सिर्फ कल एक इंट्रोडक्शन था, आज एक तगड़ा वाला झटका जो है आंसर राइटिंग का भी दिया जाएगा, मजा आने वाला है आप लोगों को, राइट। उसके अलावा we are going to talk about कुछ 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 एमसीक्यूज, राइट। तो RO ARO के एग्जाम में जो जो पूछा जाता है वो सारी की सारी चीजें भी हम लोग कुछ देखेंगे, राइट। यस नुसू सर, एक चीज पूछनी थी, मैं 2020 के भी करंट अफेयर पढ़ूं या नहीं? अरे भाई 2020 का मत पढ़ो, देखो प्रोडक्टिविटी देखो, इतना पुराना क्यों पढ़ना है, 3 साल पुराना, फिर तो वही बात है, पढ़ने के लिए तो फिर 50 साल पुराना भी पढ़ सकते हो, एक साल पुराना पढ़िए, एक साल, सिर्फ एक साल। अपन को एग्जाम निकालना है, एग्जाम को क्वालिफाई करना है, हमें मेरिट में नहीं आना है। मेरिट में कब आना है जी, मेरिट में कब आना है जी, ठीक है, कहां पर आना है, मेंस में आना है। Is this very much clear, right Shweta Dubey ji, right, समझ में आया कि नहीं सुना?
सर मैंने सुना है आता है। अरे यार अब आप देखो इतना जो सामने स्टैटिक पोर्शन है वो तो करिए पहले। हाँ जी, आपने सुना है तो सुना तो मैंने भी है कि 2001 का भी current affairs आता है, ठीक है, मैंने भी सुना था। तो अब आप क्या 2001 का भी करंट अफेयर पढ़ोगे? देखो स्मार्टनेस और हार्ड वर्किंग दोनों में डिफरेंस होता है। हार्ड वर्किंग और स्मार्टनेस में बहुत बड़ा डिफरेंस ये होता है कि भाई हार्ड वर्कर जो होता है ना वो तो फिर आने वाले 50 साल का भी पढ़ ले, 20 साल का भी पढ़ ले, लेकिन आपको स्मार्ट होना है कि भाई कहाँ पर स्टैटिक पोर्शन पढ़ लो आप, इट्स बेटर है। पॉलिटी पढ़ लीजिए आप लोग, है कि नहीं है? तो उतना ही करो, एक, एक साल का भी तुम याद नहीं कर पाओगे, उससे पुराना करंट अफेयर तुम्हें मालूम है करंट अफेयर में क्या क्या नहीं हो रहा है। हर एक मिनट पे 60 सेकंड में 60 घटनाएं हो रही हैं, अब उसमें से कुछ भी आ सकता है। दे कैन आस्क यू कि 2000 में जो ओलंपिक हुआ था उसमें कितने लोगों ने गोल्ड मेडल जीता था। दे कैन आस्क यू कि 1994 में जब अमन नामदेव पैदा हुए थे उस टाइम पर <laughs> किसने मतलब ओलंपिक में या नोबेल प्राइज जीता था। तो वो कुछ भी पूछ सकते हैं ना, मतलब उतना याद नहीं होगा। You need to work on the efficiency, effectiveness, right. ये आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। तो मेरी बात को थोड़ा सा ध्यान से लीजिएगा, ये बहुत इंपॉर्टेंट है, राइट। चलिए अब हम लोग बात करते हैं, देखो लिखा हुआ है सफलता करना है पाना नहीं, सफलता प्रयास में है जीत में नहीं। मैं हमेशा बोलता हूं success is a journey, success is a journey, ये आप याद रखिएगा। सक्सेस क्या है गाइस? कुछ नहीं है, एकमात्र एक जर्नी है, राइट। तो आपको हमेशा ये लगेगा कि आज हम पढ़ रहे हैं, जब हम बन जाएंगे तब हम कुछ करेंगे, ऐसा नहीं है। आप जो आज कर रहे हैं उसी को एंजॉय करिए। जैसे मैं आज आपके सामने एक घंटे बैठा हुआ हूँ, खड़ा हुआ हूँ, करंट अफेयर पढ़ा रहा हूँ, तो I just enjoy this, right. And आप लोगों को भी मालूम है कि हाँ अमन सर काफी एंजॉय करते हैं पढ़ाते वक्त, राइट। मेरे लिए पढ़ाना जो है ना एक प्रोफेशन नहीं है, मेरे लिए पढ़ाना एक अपने आप में एक हॉबी है। मैं पिछले कई सालों से, तकरीबन 7 साल से पढ़ा रहा हूँ। तो सक्सेस क्या है? सक्सेस एक जर्नी है, आप इस जर्नी को एंजॉय करिए। Is this very much clear? तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अब देखिए कई बच्चों का ये रहता है कि sir R O A R O का एग्जाम है, ठीक है, इसमें हम लोग क्या करें? तो भाई इसके लिए आप लोगों के पास काफी सारे फैक्चुअल क्वेश्चंस आते हैं। तो ये जो स्पीडी है, स्पीडी मैंने एमपी एग्जाम वाला पे करवा रखी है, एमपी एग्जाम वाला पे चैनल पर, राइट, एमपी एग्जाम वाला चैनल पर, क्योंकि उसमें सब्सक्राइबर्स कम है और फिर अभी भी पीएससी का भी पेपर है। तो देखो जो नेशनल न्यूज होती है, नेशनल न्यूज होती है और इंटरनेशनल न्यूज होती है, जैसे आपके हो गए अपॉइंटमेंट्स, है ना, आप लोगों ने देखा हो ना स्पीडी का करंट अफेयर, अपॉइंटमेंट्स हो गए, राइट, कमिटीज हो गई, डिफेंस एक्सरसाइज हो गई, ठीक है, फर्स्ट इन वुमेन, है ना, मतलब इस तरह के कि भाई कुछ नाम चेंज हुए हैं पूरे भारत में, कुछ नेम्स चेंज हुए हैं, नेम्स चेंज हुए हैं कुछ प्लेसेस के, सरकार की सारी की सारी स्कीम्स, स्कीम्स भाई स्कीम्स, स्कीम्स को कैसे भूलोगे <laughs> स्कीम्स, राइट। तो ये जो सारी की सारी चीजें जो आपको देखने को मिल रही हैं, ये सारी की सारी आपको स्पीडी में कवर हो जाएंगी, राइट। तो तकरीबन साढ़े पाँच, पाँच घंटे की ये क्लास है, जरूर देखिए, कभी ऐसे क्लास नहीं लगती है तो उस टाइम पर स्पीडी को आप लोग देख सकते हैं, देखिए आपको मजा आ जाएगा, राइट। तो ये आप याद रख सकते हैं, है ना, क्लियर है। सर मैंने स्टार्ट किया है, करना है, बट नाम ही दिक्कत कर रहा है फॉरेनर्स के। अरे बिल्कुल वो दिक्कत तो करेंगे, लेकिन धीरे धीरे अगर आप रिवाइज करेंगे तो हो जाएगा, है ना। तो धीरे धीरे, और मैंने कोशिश यही करी है, स्पीडी अब मैंने पढ़ाई है ना, तो मैंने उस टाइम पे ही याद करवाने की कोशिश करी है। Even I try to make it more and more easy. Is this very much clear? चलिए सब हो जाएगा धीरे धीरे, एक दो बार देख लो उसको, वीडियो को फिर से देख लो, फास्ट करके देख लो, है कि नहीं है। चलिए अब हम लोग अपनी क्लास को स्टार्ट करते हैं। वन मिनट, चलिए स्टार्ट करते हैं गाइस सो अपनी क्लास को, है ना। तो आज जो सबसे पहली उत्तर प्रदेश से जुड़ी हुई खबर है ऋचा श्रीवास्तव जी, वो है प्रोजेक्ट अलंकार से रिलेटेड। लिख लीजिए आप, अपने नोट्स जरूर बनाइए, राइट। प्रोजेक्ट अलंकार काय से संबंधित है, ये आपसे RO ARO या यूपीपीसीएस में पूछा जा सकता है। आपके उत्तर प्रदेश की एक स्कीम है, क्या नाम है गाइस? प्रोजेक्ट अलंकार। लिख लो जल्दी, लिखो अलंकार, प्रोजेक्ट अलंकार, क्लियर है, प्रोजेक्ट अलंकार। अब ये आपके ही यूपी ने बनाई है ये स्कीम, और इसकी एक खास बात है कि ये क्या करने वाली है, उत्तर प्रदेश में सरकारी सहायता प्राप्त माध्यमिक संस्कृत स्कूल, किसके लिए जी? संस्कृत स्कूल, जिनको क्या मिली है जी सहायता, किससे मिली है? Government, that too of Uttar Pradesh, right. तो उनमें क्या करना है जी, बदलाव करना है, और वो भी अलग-अलग लेवल पे बदलाव करना है, जितना हो सकता है सेकेंडरी जो संस्कृत स्कूल है उत्तर प्रदेश में उनमें बदलाव लाना है। तो जल्दी लिख दीजिए धनंजय जी, संस्कृत स्कूल के लिए एक स्कीम लाई गई है, उसका नाम क्या है? तो प्रोजेक्ट अलंकार। क्या नाम है गाइस? प्रोजेक्ट अलंकार। अब इसमें गवर्नमेंट करने क्या वाली है, इंपॉर्टेंट तो यही है ना। देखो प्रोजेक्ट अलंकार, संस्कृत स्कूल, ये तो एक वन लाइनर फैक्ट हो गया, राइट। लेकिन यहां पर आपको ये मालूम होना चाहिए कि ये स्कूलों में बदलाव क्या-क्या करेगी। तो सबसे बड़ा जो बदलाव ये करने वाली है वो ये है कि ये भैया देगी पैसा, <laughs> ठीक है, पैसा पैसा वाला। तो प्रोजेक्ट अलंकार जो गवर्नमेंट एडेड संस्कृत स्कूल है जहां पर भी पॉपुलेशन जैसे मान के चलिए 100 से लेकर 250 है, वहां पर ये क्या देगी जी, 25 लाख रुपए दे देगी। अगर नॉन रेसिडेंशियल है तो 25 लाख रुपए दे देगी, और अगर रेसिडेंशियल स्कूल से तो 50 लाख रुपए दे देगी, राइट। तो इससे क्या होगा कि उस स्कूल का थोड़ा जो बोल सकते हैं ना जी मरम्मत हो जाएगी, उस स्कूल का काफी सारा काम हो जाएगा, उस स्कूल की सफाई हो जाएगी, उस स्कूल की डेंटिंग पेंटिंग हो जाएगी, उसमें लाइब्रेरी आ जाएंगी, राइट। तो ये आपको याद रखना है। मयंक मिश्रा जी मैं एप्लीकेशन पर पढ़ाऊंगा, मयंक मिश्रा जी आप देखिए एक बार, इस बार मैं डिजास्टर मैनेजमेंट पढ़ाने वाला हूं। डिजास्टर मैनेजमेंट की 6 क्लास अपने आप में एक अद्भुत क्लास होने वाली है, उस पर काम चल रहा है, सो डोंट वरी, एप्लीकेशन पर हम पढ़ाएंगे। बस एक बार आप डिजास्टर मैनेजमेंट की क्लास जरूर देखिएगा। सक्षम 1, सक्षम 2, सक्षम 3, सारे के सारे सक्षम के बैचेस में Aman Namdev is going to take your classes, right. तो टेंशन मत लो बिल्कुल, और उस क्लास को जरूर अटेंड करना। मैं मतलब गारंटी देता हूं कि आप लोगों को इतना जबरदस्त डिजास्टर मैनेजमेंट आपने कभी अपनी लाइफ में नहीं पढ़ा होगा, बिलीव मी, मैं बिल्कुल मतलब मुंह से डायरेक्ट बोलता हूं, right. So don't worry, right. तो डिजास्टर मैनेजमेंट की क्लासेस अभी लेंगे हम लोग, सो डोंट वरी, राइट। चलिए तो अब हम लोग अपने टॉपिक पर आ जाते हैं। तो प्रोजेक्ट अलंकार की अगर हम बात करें तो सबसे पहली जो चीज है वो क्या है गाइस, यहां पर आप देखेंगे कि रेनोवेशन, रेनोवेशन पे फोकस करा जा रहा है, रेनोवेशन पे फोकस करा जा रहा है। दूसरा क्या है, एडवांसमेंट। एडवांसमेंट का मतलब क्या होता है जी, ठीक है, हमारे यहाँ ये जो है एडवांसमेंट का मतलब क्या होता है भाई, थोड़ा सा बदलाव लेकर आओ। किसमें जी, बदलाव लेकर आओ, advancement, advancement, right, advancement, right. तीसरा जो चीज है कि भाई लर्निंग आउटकम पे फोकस करना है। अब लर्निंग आउटकम कैसे होगा, जैसे फॉर एग्जांपल, ठीक है, सबसे बड़ी चीज क्या होती है जी, स्कूल में सीखें। स्कूल जाते क्यों हैं, टाइम पास करने के लिए या मिड डे मील खाने के लिए नहीं। एडवांसमेंट मींस व्हाट कि लर्निंग आउटकम इंक्रीज हो, लर्निंग आउटकम, लर्निंग आउटकम। जैसे मैं एक एग्जांपल दूं आप लोगों को, जैसे पीडब्ल्यू का ये जो ऑफिस है, इसकी एक खास बात है, राइट, इसकी एक खास बात है साइना परवीन जी कि पीडब्ल्यू में खाना भरपूर मिलता है। <laughs> सुबह सुबह आप आएंगे, नाश्ते में खाना मिलेगा, ठीक है, नाश्ता भी मिलेगा, राइट, फिर लंच मिलेगा, लाइक डिनर भी मिल जाएगा, फिर शाम को भी जो शाम को नाश्ता होता है सब मिल जाता है, ताकि लोगों की एफिशिएंसी बढ़ी रहे, राइट। अलग सर का ये कहना है कि भाई पेट पूजा रहेगी तो फिर वही है ना कि भूखे पेट भजन ना हो पाए गोपाला, राइट। तो एक मिड डे मील स्कीम हो, इस, इस स्कीम जो है मिड डे मील स्कीम, वो काफी ज्यादा हेल्पफुल रही, राइट। ऐसी ही अगर आप देखें लर्निंग आउटकम भी इंक्रीज हो जाता है, क्लियर है, लर्निंग आउटकम इंक्रीज करना है तो उसके लिए भी पैसे आ रहे हैं। फिर तीसरी, तीसरी चीज है जैसे नर्चरिंग ऑफ चिल्ड्रन। अब नर्चरिंग का मतलब क्या होता है भाई, बच्चा क्या सीखेगा, कैसे सीखेगा। तो बच्चे को अगर हम लोग वहां पे एक प्रोजेक्टर लगवा देते हैं, मान के चलो इन्होंने पैसा दिया तो दो चार क्लास में एक स्मार्ट क्लासरूम पढ़ा दी, ये लगा दी, राइट। और फिर गूगल के फायदे बता दिए कि भाई गूगल में जो तुम देखते हो वो, वो नहीं है, इसके अलावा भी काफी सारी चीजें हैं, <laughs> राइट, काफी सारी चीजें हैं जो गूगल से आप सीख सकते हैं। तो भाई बच्चे को वो दिख जाएगा। अभी तक तो वो टिकटॉक और रील्स ही देख रहा था, अब बच्चा क्या देखेगा जी, अब बच्चा देखेगा क्या, अमन सर की क्लास <laughs> समझ रहे हैं, या फिर आप लोग जो भी कुछ कर रहे हैं तो न्यूज में जो भी चीजें रहेंगी तो गूगल के फायदे दिखाए जाएंगे, that's all, that's all, right. तो गूगल के अपने फायदे हैं। फिर नॉलेज को इंप्रूव करना है, क्या नाम है गाइस प्रोजेक्ट अलंकार का? नॉलेज को इंप्रूव करना है, है ना, नॉलेज को इंप्रूव करना है, राइट। तो ये सब जो चीजें हैं ना, ये सब चीजें काफी ज्यादा हेल्पफुल रहेंगी प्रोजेक्ट अलंकार के तहत। तो अगर आपसे पूछा जाए प्रोजेक्ट अलंकार के बारे में तो I hope सारे के सारे बच्चे अब जान गए होंगे, राइट, कि प्रोजेक्ट अलंकार क्या है, राइट। अब हम बात करते हैं डिजिटल डॉक्टर। अब नई एक स्कीम आई है जिसका नाम है डिजिटल डॉक्टर, डॉक्टर भाई डॉक्टर, डिजिटल डॉक्टर, ठीक है। तो डिजिटल डॉक्टर की क्या खास बात है गाइस? तो digital doctor with the aim of enhancing health care accessibility, health care accessibility को बढ़ाने में ऑब्वियस सी बात है, यहाँ पे डिजिटल डॉक्टर आ गया, इट मींस व्हाट, जैसे मैं एक डिजिटल टीचर हूँ, हूँ कि नहीं है, मैं ऑफलाइन तो नहीं पढ़ा रहा हूं, लेकिन ऑनलाइन भी एक ऑफलाइन तर्ज लेकर आने की कोशिश जरूर करता हूं, ताकि संध्या जी से बात करूं, चाहे पूजा जी से बात करूं, चाहे सृजन पांडे जी से बात करूं, राइट। तो ये क्या हो रहा है, ये हम लोग एक कनेक्टिविटी स्थापित कर रहे हैं। ऐसे ही डॉक्टर्स जो होते हैं ना, वो डिजिटली काम करें, डिजिटली, राइट। तो उसको बोला जाता है डिजिटल डॉक्टर्स स्कीम, राइट। तो मेन एम क्या है, एनहांस करना हेल्थ केयर एक्सेसिबिलिटी को, राइट। हेल्थ केयर एक्सेसिबिलिटी का मतलब क्या होता है गाइस? हेल्थ केयर एक्सेसिबिलिटी का मतलब ये होता है कि जो भी गांव, कस्बा या बहुत छोटे से छोटा नुक्कड़ भारत का हो, अगर उस जगह पर भी डॉक्टर अपनी उपलब्धता दर्ज करवाए, राइट। जैसे फॉर एग्जांपल पीडब्ल्यू क्यों रेवोल्यूशन लेकर आया, क्योंकि आज भारत के जो इंपॉर्टेंट, जो हम बोल सकते हैं अच्छे टीचर्स जो हैं वो डिजिटली सारे के सारे पढ़ा सकें, राइट। तो टीचर यहाँ पे पढ़ा पा रहा है, right. Teacher is not a salesman कि आप हमारा कोर्स लीजिए, आप हमारा ये करिए। हम लोग चाहते हैं कि भाई कंटेंट जाए आप तक, राइट। तो यहाँ पर डिजिटल डॉक्टर्स के तहत जो अच्छे डॉक्टर्स हैं वो गांव कस्बों तक पहुंचे, not only through the like not only digitally but also through the telemedicine also, right. अब डिजिटल डॉक्टर में क्या होगा जी, राइट, डिजिटल डॉक्टर फैसिलिटी के तहत आपको डायरेक्ट बात करके दवाई बताई जाएगी, लेकिन टेलीमेडिसिन एक प्रकार की सर्विस है जिसके तहत ऑपरेशंस भी दूर से कर लिए जाते हैं, सैटेलाइट के थ्रू भी कर दिए जाते हैं, राइट। तो ये सब जो चीजें, ये कब कौन कर रहा है, ये आपका प्यारा उत्तर प्रदेश, हमारा प्यारा उत्तर प्रदेश जो है कर रहा है, right. Planning to launch a digital doctor facility. तो आपको बस इतना याद रखना है। अब जैसे फॉर एग्जाम्पल कहीं पे आप आंसर लिखते हैं मेंस में हेल्थ केयर फैसिलिटी को लेकर, तो आप अपने उत्तर प्रदेश की इस स्कीम को डालिए। फॉर एग्जाम्पल आप लोग एडुकेशन को लेकर कोई आंसर लिखते हैं तो आप ये जो प्रोजेक्ट अलंकार है इसके बारे में बताइए कि एडुकेशन में हम ये सब लिख सकते हैं, राइट। तो ये आपको याद रखना पड़ेगा गाइस। तो अलंकार स्कीम भी मैंने बता दिया, फिर डिजिटल डॉक्टर भी बता दिया। तो जो इनिशियल ट्रायल है is expect to take place in Lucknow as well as the Bulandshahr, right. तो इन दो जगहों पर सबसे पहले ट्रायल करा जा रहा है और धीरे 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 अनु तिवारी जी और पूरे भारत में भी, या फिर पहले तो हम लोग उत्तर प्रदेश में देखेंगे इसको, राइट। ये आपको याद रखना है, क्लियर है। तो स्टेट गवर्नमेंट ने पहले से ही टेलीमेडिसिन सर्विसेज प्रोवाइड कर दिए हैं, medical consultations and urban areas featuring health ATMs for basic testing, that's all, right. अब हम लोग बात करते हैं जी, हाल ही में क्या हुआ कि कुछ देखने को मिला, राइट। लवी आर्या जी, मालूम है क्या देखने को मिला?
4000 मदरसे जो थे उन तक पैसा आया, फॉरेन फंडिंग मिली। अब देखो 4000 मदरसों को फॉरेन फंडिंग मिल रही है तो मतलब कुछ गड़बड़ हो सकता है, ऐसा नहीं है कि गड़बड़ है, राइट, गड़बड़ हो सकता है। फॉरेन फंडिंग मिलने में कोई प्रॉब्लम नहीं है भाई, कोई मेरे को पैसा देगा तो मैं भी रख लूंगा कि अमन सर ये लो <laughs> 2 करोड़ रुपए आपको हम फंडिंग देते हैं, या मैं आप लोगों में बांट देता हूँ कि लवी आर्या जी ये ले लीजिए 10 लाख रुपए आपके लिए, आपके विकास के लिए, राइट, ये आपको मिलता है, राइट। या फिर मारुति बढ़िया एक कोई गाड़ी ले लीजिए 10 लाख रुपए की। तो ये आप देखिए कि हो सकता है कि आने वाले समय में ये कुछ गड़बड़ हो, राइट। तो 4000 जो मदरसा थे, दैट टू स्पेसिफिकली, मतलब मदरसा सही है, ठीक है, मिले फंडिंग, लेकिन that too on the Indo Nepal border अगर दी जा रही है तो कुछ ना कुछ गड़बड़ हो सकती है। तो इस चीज को लेकर जी एक कमेटी बनाई गई, राइट। और इस कमेटी में कितने मेंबर है? 3 मेंबर है। तो committee under the chairmanship of Mohit Agarwal ji जो एटीएस हैं, राइट, एसपी साइबर क्राइम त्रिवेणी जी हो गए, और डायरेक्टर हो गए माइनॉरिटी वेलफेयर के, दैट इज रीवा, जे रीवा जी, राइट। तो यहां पर ये 3 मेंबर की कमेटी बनाई गई, वाई? क्योंकि इन्वेस्टिगेट करना है, इन्वेस्टिगेशन, ठीक है, टीआईओएन, राइट, इन्वेस्टिगेशन करने के लिए कराई गई है कि भाई मिसयूज ना हो, पैसा आ रहा है ठीक है भाई, मेरे को 2 करोड़ दिया, मैंने 2 करोड़ की भाई तस्करी करना चालू कर दी, कुछ गलत काम करना चालू कर दिया, तो वो तो गलत है ना भाई। 2 करोड़ अगर मिल रहा है तो वो फायदे में जाना चाहिए, उस मदरसे का डेवलपमेंट होना चाहिए, वहां का विकास होना चाहिए, वहां के जो बच्चे हैं उनका डेवलपमेंट होना चाहिए। लेकिन डेवलपमेंट अगर नहीं होगा तो दिक्कत है। तो इसीलिए जो है ये कमेटी बनाई गई कि भैया फॉरेन डोनेशन आया, बहुत अच्छी बात है, लेकिन क्या वो फॉरेन डोनेशन सही से काम कर रहा है, तो उसको लेकर 3 मेंबर की एक कमेटी बनाई गई है। Is this very much clear? तो ये जो क्वेश्चन, ये जो, ये जो आप पढ़ रहे हैं ना, ये आता है इंटरनल सिक्योरिटी में, इंटरनल सिक्योरिटी, राइट, आपके यूपीपीसीएस के पेपर 3 में, राइट, पेपर 3 में ये आपको याद रखना पड़ेगा। Is this very much clear guys? Clear है, बढ़िया। अब हम लोग बात करते हैं नेक्स्ट न्यूज की तरफ। भाई जापान ने तो अभी बिल्कुल मतलब माहौल ही बना दिया है। क्या हुआ है, जापान ने कहा कि क्यों ना हम बारूद को छोड़ दें, साइड में कर दें। <laughs> जापान ने अभी कहा कि हम बारूद को साइड में कर देते हैं, अब हम एक नई गन बनाते हैं जिसका नाम है electromagnetic gun. Oh my god. अब हाउ मेनी ऑफ यू, बताओ भाई, पूजा जी आपको मालूम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन क्या होता है? अनु तिवारी बताओ जरा, बताओ भाई, बताइए इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन क्या होता है, किसी को मालूम है? अर्चना, धनंजय, यस, मधु मोटिवेशन, किसी को मालूम है? नहीं मालूम है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन क्या होता है? नहीं मालूम। देखो हाल ही में जो जापान है, right, it became the first country ever to fire electromagnetic rail gun. तो ये आपसे पूछा जाएगा, recently rail gun was in news, rail gun was in news, ठीक है। ये रेल गन काय से संबंधित है? रेल गन, ठीक है। अब ये जो रेलगन है ये कौन सा वेपन है गाइस, तो ये याद रखना ये है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन। डोंट वरी, आपको नहीं मालूम तो मेरे को मालूम है, मैं बताऊंगा, राइट अंजलि। तो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन की अगर हम बात करें तो ये क्या है गाइस, ये है रेलगन, राइट। अब इसकी क्या खास बात है, सबसे बड़ी चीज जो है ये जितने दूर तुम चलाओगे ना गोली तो ये वहां तक नहीं आएगी। <laughs> इसकी खास बात ये है कि सेवन मैक तक की इसकी स्पीड है। It means what, seven time the speed of sound man, seven time the speed of of sound, सात गुना, समझ रहे हो, सात गुना, क्लियर है, सात गुना, इतना तेज, राइट। तो ये सात गुना जो है उसके तरह से ये जाएगा, वेपन है, और वेपन जो है टारगेट कर सकता है यहां से, यहां से मान के चलो वही सिप उड़ा दी, यहां से मान के चलो कि इन्होंने जो जो भी है मतलब डिफेंस इक्विपमेंट्स होते हैं या फिर दूसरी कंट्री पे आक्रमण करना है तो उसके लिए काफी ज्यादा हेल्पफुल रहने वाला है इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन। और आप कहेंगे कि सर हमने बारूद वाली गन सुनी थी, हमने ए के फोर्टी सेवन सुनी थी, हमने धनुष के बारे में सुना था, हम तो सैटेलाइट के वेपन्स के बारे में भी सुने थे, लेकिन ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेपन की क्या खास बात है, है कि नहीं तुम्हारे दिमाग में आया होगा। अब देखो यहां पर हो क्या रहा है ना गाइस, हो ये रहा है कि ये इलेक्ट्रिक करंट पे, इलेक्ट्रिक सर्किट पे काम करती है। किस पे काम करती है? इलेक्ट्रिक सर्किट पे, राइट। जैसे अगर आप इस फोटो को देखेंगे ना, तो इस फोटो को अगर आप देखें तो ये इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन है, और यहां पर अगर आप देखते हैं तो ये जो है ना मैग्नेट्स लगी हुई हैं, और ये मैग्नेट्स क्या करती हैं, ये जो बुलेट है ना, बुलेट इतना ज्यादा हैवी करंट, इतना ज्यादा हैवी करंट ये प्रोड्यूस करती है, इतना ज्यादा हैवी करंट प्रोड्यूस करती है कि ये जो बुलेट है ये क्या करेगी जी, एकदम से, एकदम से बिल्कुल निकलेगा सुर्र से और जाके पर्र से <laughs> अटैक कर देगा। अमन नामदेव सर के पास आएगा, अमन सर गोदी ले लेंगे उस बुलेट को। मतलब आप समझ रहे हैं मैं क्या बोलना चाह रहा हूं। तो यहां पर क्या यूज नहीं हो रहा है, यहां पर बारूद यूज नहीं हो रहा है, no more, no more gun powder, right. और गन पाउडर यूज पहले जो होते थे तो उनके साथ एक बहुत बड़ी समस्या थी, मालूम है सबसे बड़ी समस्या क्या थी कि गन पाउडर अब उसमें लगा हुआ है, अब जला रहे हो तुम, जला रहे हो, और फिर गन पाउडर लगा हुआ है तो उसका वेट बहुत ज्यादा है, तो हैवी वेट था। आया समझ में? हैवी वेट था, हैवी वेट था भाई, तो हैवी वेट खत्म हो गया, ठीक है, समझ में आ गया ना। तो ये आपको याद रखना, हैवी वेट क्या होगा, खत्म हो गया यहाँ पे, और ये जो है हल्की हो गई। अब इसमें लगता क्या है, तो इसमें सिर्फ एक चीज लगती है, वो है बिजली। <laughs> ठीक है, वो वाली बिजली नहीं जो तुम्हारे घर के आसपास रहती है, ये जो बिजली लग रही है अलग बार अलग टाइप की बिजली है, मतलब इलेक्ट्रिक बिजली है, इलेक्ट्रिक सर्किट है यहाँ पर, ठीक है। और बहुत सारे कैपेसिटर्स लगते हैं क्योंकि एकदम से एनर्जी देना होता है, राइट। तो ये भी हम लोगों ने देख लिया कि हाँ भाई इसकी क्या खास बात है, है कि नहीं है। नो मोर गन पाउडर, मतलब अगर गन पाउडर है ही नहीं तो इससे अच्छी बात क्या हो सकती है। और गन पाउडर काफी ज्यादा वॉलेटाइल हो जाता है, कभी कभी जैसे पानी पड़ गया तो वो सीड़ गया, ठीक है, काम नहीं करा, जैसे आपके दीपावली के पटाखे होते हैं ना, उसकी जैसे, उसकी जैसी कंडीशन हो जाती है, राइट। तो यहां पर आप देखेंगे कि हैवीनेस खत्म हो गई। फिर दूसरी चीज गन पाउडर वॉलेटाइल होता है, और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक जहां पे बिजली मिल गई इनने कुछ नहीं करा, इन्होंने जैसे तुम्हारा जो सॉकेट होते हैं उसमें वायर लगाया और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक गन चालू, समझ गए? मतलब ऐसा नहीं है, बट इसमें बहुत ज्यादा इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है। तो इसकी एक सबसे बड़ी समस्या भी अगर मैं बताऊं, सबसे बड़ी जो समस्या है ना वो ये है कि इलेक्ट्रिक सर्किट का यूज होता है, तो जो इलेक्ट्रिसिटी यूज होती है वो बहुत ज्यादा हैवी यूज होती है। तो heavy electricity, heavy usage of बिजली, बिजली भाई बिजली, राइट, बिजली, क्लियर है। तो ये आपको याद रखना है जी, पहली चीज है ना। तो वही है, दिवाली आ रही है साइना जी, तो आप बिल्कुल मैं खरीद, तुम भी खरीद लेना, मैं भी खरीद लूंगा, राइट। तो यहीं से हम लोग बंदूक बंदूक खेलेंगे भाई, यहाँ से मैं चलाऊंगा, आप भी वहां से चलाना, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलिए, तो ये आपको याद रखना है गाइस, क्लियर है। तो ये हम लोगों ने अपनी दो तीन चीजें देख ली। मजाक मजाक में देखो, कोई भी करंट अफेयर होता है ना तो उसको मजाक में पढ़ो, आपको लंबे समय तक याद रहेगा। अभी मैं इसी को कॉम्प्लिकेट कर दूंगा, आपको कभी याद नहीं हो पाएगा। Is this very much clear, है ना। मजाक मजाक में पढ़ा करो, कोई भी टॉपिक होता है इसको ईजी कैसे करना है ये हमें मालूम होना चाहिए, राइट। तो no more use of gun powder, heavy gun powder चूंकि वॉलेटाइल होता है। अब देखिए यहाँ पर दो तीन चीजें और जो है वो क्या है गाइस, इसके साथ एक प्रॉब्लम भी है, और प्रॉब्लम क्या है, हैवी यूसेज ऑफ बिजली। और फिर दूसरी जो प्रॉब्लम है ना, क्या होता है गाइस, जो दूसरी सबसे बड़ी प्रॉब्लम है वो यहाँ पर आपको देखने को मिलेगी, राइट, वो देखने को मिलेगी। अब वो देखने की क्या है, देखो बताता हूँ। ये जब चलती है ना बार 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 बार, तो ये क्या होती है, गर्म हो जाती है, हीट। सबसे बड़ी समस्या क्या होती है, हीट हो जाती है, राइट। फिर इसके साथ साथ ये जो बॉडी बनी हुई है वो क्या होती है, बार बार जब होगा तो मेल्ट भी हो जाता है। और इलेक्ट्रोमैग्नेटिक सर्किट की एक सबसे बड़ी समस्या वो यही है कि वो बहुत जल्दी गर्म हो जाता है, तो उस पर अभी भी काम करा जा रहा है, तो बहुत लंबे समय तक यूज करना इसका थोड़ा सा दुर्बल हो जाता है। Is this very much clear? Kriti Verma ji, gun से डर लगता है? अरे तो भैया दूर रहो। हाँ जी, समझ में आ रहा है बिल्कुल। पाकिस्तान के साथ दिवाली बनाई जाएगी, बिल्कुल, पाकिस्तान पे तो दबा के फेंक दो तुम तो, ठीक है। <laughs> क्लियर है, चलो तो ये आपको याद रखना है। तो जापान, राइट, जापान, ये अगर आपसे पूछा जाए तो आपको मालूम होना चाहिए। तो हम लोगों ने इससे रिलेटेड जो भी बातें थी सारी की सारी कर दी। अब ये देखो, Japanese maritime self defence force में कोलैबोरेट करा है जी acquisition technology and logistic agency के साथ, राइट, जापान की मिनिस्ट्री ऑफ डिफेंस डिवीजन के साथ, राइट, ये हमें याद रखना है जी। फिर ये मैंने आपको बता दिया melting problem of huge electricity, heating problem, ये सब देखने को मिल जाता है, राइट। इंडो पैसिफिक रीजन में जो भी थ्रेट है, और आपको मालूम है जापान के आसपास कितने तगड़े तगड़े लोग रहते हैं, ये तो आपको मालूम है ना, इसमें तो कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। जापान के आसपास अगर आप देखें तो चाइना, नॉर्थ कोरिया, ऐसे उद्यमी लोग रहते हैं। तो ये लोग मालूम है मस्ती में रहते हैं हमेशा, इनका कोई भरोसा नहीं है कि ये कब कौन सी क्या बम चला दें, इनका भरोसा नहीं है, मतलब ये ऐसे मस्ती में पार्टी कर रहे हैं और फिर ट्रिगर हाथ में न्यूक्लियर वेपन का, तो इस तरीके के लोग यहाँ पर रहते हैं। चलिए आगे बढ़ते हैं। अब हम बात करते हैं अरुणाचल प्रदेश ने अप्रूव कर दिया STPT for 3 tiger reserves. Oh my god, देख लीजिए अब आप लोग, अरुणाचल प्रदेश ने 3 टाइगर रिजर्व्स को अप्रूव कर दिया है। अब देखो कौन कौन से टाइगर रिजर्व है और उनको एसटीपीटी, वही एसटीपीटी के द्वारा। अब एसटीपीटी क्या है आपसे पूछा जाए तो याद रखना है जी, स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स। क्या है? स्पेशल टाइगर प्रोटेक्शन फोर्स, ठीक है, ये आपको याद रखना है, क्लियर है। तो constitution of special tiger protection force in state for three tiger reserve, सिर्फ तीन के लिए। और भी सब लोग लाइन में बैठे थे, इन्होंने कहा कि भाई ये इन तीन को बुलाओ पहले, इनको बुलाओ जरा, तीन वालों को। तो ये तीन कौन कौन से थे? ये बेचारे समोसा खा रहे थे, नामदफा नेशनल पार्क वाले, पक्के टाइगर रिजर्व वाले और कामलैंग टाइगर रिजर्व वाले, सिर्फ इन तीनों को बुलाया गया। Is this very much clear? ठीक है, तो सिर्फ इन तीन को बुलाया गया, नामदफा, पक्के और कामलैंग, राइट। तो इन तीन को बुलाया गया और बोला कि भैया आ जाओ, आ जाओ बेटा आ जाओ, तुम लोगों को एसटीपीटी के तहत मैं रख देता हूं और तुमको सिक्योरिटी प्रोवाइड कर दूं। ये बस इतना याद रखना है। अब देखो, अब हम लोग चूंकि इनका नाम आ गया है तो अब हम लोग सारे के सारे एक बार पढ़ लेते हैं, याद कर लेते हैं। जैसे अगर हम बात करें आंध्र प्रदेश में कौन कौन से टाइगर रिजर्व है, अब पूरे भारत के टाइगर रिजर्व से याद करते हैं। बताओ कितने लोग रेडी हैं टाइगर रिजर्व को याद करने में? हाँ जी रवि कुमार जी बताइए, यस। पूर्णिमा तिवारी जी, कितने लोग टाइगर रिजर्व को खटाखट याद करेंगे मेरे साथ? How many of you are ready? आज मैं ट्रिक नहीं लेकर आया हूं तो आज मैंने सोचा कि पूरे टाइगर रिजर्व फटाफट याद करवा दूं। बताओ बताओ बताओ, एवर रेडी? ग्रेट, चलिए बढ़िया बढ़िया। तो यहां पर आप देखते हैं आंध्र प्रदेश, ओहो हो, आंध्रा, आंध्रा। अब आंध्र प्रदेश का जो टाइगर रिजर्व है उसका नाम है नागार्जुन श्रीशैलम टाइगर रिजर्व। ओहो हो, नागार्जुन सागर टाइगर रिजर्व, श्रीशैलम टाइगर रिजर्व, ये हमें याद रखना है। दूसरा अगर आप देखें तो अरुणाचल प्रदेश, तो अरुणाचल प्रदेश में ये तीन थे लाइन में बैठे थे, एक थे पक्के भाई, तो पक्के भाई बैठे हुए थे, पक्के, ओ भाई पक्के, राइट। दूसरे नाम दफा, तो नाम दफा, नाम दफा कि भाई तू नाम लेकर आ और दफा हो जा, ठीक है। फिर काम लैंग, भाई काम लैंग, राइट, काम लैंग हो गए। तो ये तीन जो है अरुणाचल प्रदेश के टाइगर रिजर्व हो गए, ये हमें मालूम होना चाहिए। फिर हम बात करें असम की, तो असम के हो गए काजीरंगा, काजीरंगा, ये आपको मालूम है काजीरंगा, यहाँ पे आपको वन हॉर्न राइनो भी मिल जाते हैं, राइट श्वेता जी, तो ये आपको याद रखना है। फिर नमानस की बात करिए तो मानस भाई, मानस, मानस हो गया, राइट। फिर नामेरी हो गया, तो नामेरी हो गया, नामेरी टाइगर रिजर्व। और सबसे आखिरी में हो गया ओरांग। और असम के सारे के सारे नेशनल पार्क भी मैंने आपको याद करवाए थे, बिल्कुल ज्योति ने लिख दिया मॉन्कड, राइट। एम से मानस, ओ से ओरांग, एन से नामेरी, के से काजीरंगा और डी से क्या हो गया डिब्रू साइखोवा, राइट। तो डिब्रू साइखोवा यहाँ नहीं लिखा हुआ है, तो वो भी आप कर सकते हैं। Is this very much clear? Very good, ठीक है पूजा। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, अगर हम बिहार की बात करें तो एक ही टाइगर रिजर्व है यहाँ पर, वो है वाल्मीकि, वाल्मीकि टाइगर रिजर्व, ये भी हमें याद रखना है। अब हम चलते हैं छत्तीसगढ़ में, Chhattisgarh, C H A double T I S G A R H, Chhattisgarh, right. तो छत्तीसगढ़ की बात करें तो यहां पर आपको अचानक मार दिया जाता है टाइगर्स को, तो याद रखना अचानक मार अमरकंटक वाला अचानक मार, अचानक मार हो गया, क्लियर है। अब बिल्कुल मेरी तबीयत तबीयत सब मस्त हो गई है, ठीक ठाक हो गए हैं आप लोगों की दुआओं से, तो अब मजा आ रहा है पढ़ाने में, क्लियर है, अब मजा आ रहा है। तो अचानक मार हो गया। फिर बात करें इंद्रावती, तो इंद्रावती को भी बुला लिया इनने कि अरे बेटा इंद्रावती तुम भी आ जाओ, तो इंद्रावती हो गई। लिखते जाओ तुम लोग, देखो नोट्स जरूर बनाते जाओ। इंद्रावती हो गई। फिर आप देखिए जी उदंती सीता नदी, तो भैया सीता नदी भी है, सीता नदी। तो छत्तीसगढ़ में कौन कौन हो गए, ये तीन हो गए। अब आपके RO ARO के एग्जाम में डायरेक्ट यहाँ से क्वेश्चन आ सकता है, राइट। आपसे पूछा जा सकता है इंद्रावती, उदंती, सीता नदी, अचानक मर, ये कहाँ का है, या फिर चार ऑप्शन दे देंगे भैया ये उत्तर प्रदेश का कोई है या नहीं है, राइट। या वाल्मीकि टाइगर रिजर्व कहाँ पर पाया जाता है, या फिर चार ऑप्शन दे देंगे, वो कहेंगे कि इनको नॉर्थ से साउथ में जमाओ, राइट। तो इस तरह से पूछा जा सकता है, राइट संध्या। तो ये अपन को याद रखना है। अब चलो अर्चना याद करते हैं अपन लोग next tiger reserve that is Jharkhand. अब झारखंड में कौन सा है जी, पलमाऊ, पलामाऊ, पलामाऊ, राइट, पलामाऊ। दूसरा क्या है, बांदीपुर, बांदीपुर। तो झारखंड नहीं सॉरी दूसरा बांदीपुर कहाँ से हो जाएगा, मैंने याद करवाया था आपको, अगर याद हो रहा हो, ठीक है, मैंने याद करवाया था आपको कर्नाटका का एक टाइगर रिजर्व, और कर्नाटक में क्या ट्रिक है, बैन। कितने लोगों को याद है, बैन, बैन, राइट। तो बैन, राइट, ये आपको याद रखना है, बैन, क्लियर है। तो बैन से आपको याद रखना है जी टाइगर रिजर्व के बारे में या फिर नेशनल पार्क के बारे में जो कि कर्नाटक में पाए जाते हैं। अब बैन जहां भी मिल जाए it means related to Maharashtra, वो सॉरी कर्नाटका। तो बैन से हो गया बांदीपुर, बांदीपुर हो गया पहला, कौन सा हो गया गाइस, बांदीपुर, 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 बांदीपुर। दूसरा हो गया आ, क्या नाम है, बांदीपुर के बाद बानेरघट्टा, बानेरघट्टा, घट्टा। अब ये जो बानरघट्टा है ना, ये है नेशनल पार्क, टाइगर रिजर्व तो नहीं है। लेकिन अगर हम टाइगर रिजर्व की बात करें तो यहाँ पर आपको भद्रा टाइगर रिजर्व भी मिल जाएगा, बिलीगिरी टाइगर रिजर्व भी मिल जाएगा। फिर आप देखेंगे डांडेली आंशी टाइगर रिजर्व, और अपन ने पढ़ा था ना आंशी शहर है, अस्सी शहर है करके मैंने पढ़ाया था, तो बांदीपुर में अस्सी शहर है ऐसे करके भी अपन ने पढ़ा था, तो आंशी टाइगर रिजर्व भी हो गया। फिर आप देखिए केरला, तो भाई केरला में परी पाई जाती है, तो केरला की परी, तो ऐसे वहां पे याद रखो कि वहां पे पेरियार करके, पेरियार करके टाइगर रिजर्व है और पेरियार करके रिवर भी है, राइट। तो ये भी आपको याद रखना है गाइस, क्लियर है। तो पेरियार करके रिवर भी है और टाइगर रिजर्व भी है, तो ये भी आपको याद रखना है, पेरियार टाइगर रिजर्व। फिर परविकुलम टाइगर रिजर्व, परविकुलम, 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 ठीक है, तो परविकुलम हो गया। फिर आप देखेंगे यहाँ पर मध्य प्रदेश के, तो मध्य प्रदेश के तो भैया बांधवगढ़ है। अब देखो मध्य प्रदेश में भी बैन आ रहा है, लेकिन मध्य प्रदेश में भाई भाई है, ऐसे याद रख लो, भाई भाई है, अपन लोग भाई भाई है, है कि नहीं है, भाई भाई है, भाई भाई है, भाई भाई, क्लियर है। तो मध्य प्रदेश में भाई भाई, ऐसे याद रख लो। तो वो हो गया। फिर कान्हा, राइट, कान्हा, क्लियर है। तो भाई भाई हो गए, एक तो बांधवगढ़, दूसरा हो गया कान्हा जी, कान्हा जी भगवान के नाम पे है कान्हा, राइट। फिर आप देखिए पन्ना की तमन्ना है, हीरा सभी को मिल जाए, सिर्फ मुझे ना मिल जाए, सबको मिल जाए। तो पन्ना में हीरा पाया जाता है, तो पन्ना टाइगर रिजर्व, टाइगर रिजर्व हो गया। फिर आप देखेंगे भैया पैच कस दो, जैसे कभी कभी मैं मजाक मस्ती में जाता हूँ तुम कहोगे सर के पैच ढीले तो नहीं है <laughs> ठीक है, तो ऐसे करके पेंच टाइगर रिजर्व, पेंच, क्योंकि हम मध्य प्रदेश से हैं, Pench tiger reserve, Pench, Pench tiger reserve, right. फिर भाई संजय भाई एक हमारे बहुत अच्छे दोस्त हैं, तो संजय डुबरी, तो संजय डुबरी टाइगर रिजर्व, संजय डुबरी, डुबरी लिखते आओ, डुबरी मैं भी तो लिख रहा हूं आपके साथ, राइट, संजय डुबरी टाइगर रिजर्व। और सतपुड़ा का जंगल भी यहाँ पर याद रखना है जी, सतपुड़ा का जंगल भी यहाँ पे आपको देखने को मिल जाएगा, राइट, क्लियर है। अरे यार तुम साहिना जी यहाँ पे तुम उनसे बात कर रहे हो, पर्सनल बात वहां पे ही करो डायरेक्ट, कि राधा दुबे पेट की तैयारी कैसी चल रही है, अरे तुम उससे बात करो ना डायरेक्ट। यहाँ पे देखो मैं डिस्टर्ब हो रहा हूँ ना, यही तो दिक्कत है तुम लोगों की मैच्योरिटी यहाँ पे मुझे दिख जाती है कि अरे यार ये तो गड़बड़ घोटाला है। हाँ जी, तुम्हें पेट की बात कैसी चल रही है, तुम्हारे घर में क्या बना है, सब्जी कैसी बन रही है, नमक तेज तो नहीं है, कौन सी तैयारी चल रही है, ये सब यहाँ लिखने के लिए थोड़ी ना होता है मैसेज। यहाँ पे मेरे सामने कैमरे के ऊपर इतनी बड़ी एलसीडी लगी हुई है ना मेरे, आप किसी दिन इंस्टा पे देखना, मैंने एक वीडियो डाल रखी है अमन्स घराना नाम से, ठीक है, तो <laughs> देखना उस पर आप देखेंगे कि मैंने एक दिन वीडियो डाली है इसकी, तो उससे पता चल जाएगा कि इतनी बड़ी एलसीडी लगी है ना जितनी हमने जीवन में नहीं देखी होगी, और वो सब कुछ तुम्हारे कमेंट जो है ना अल्ट्रा एचडी फॉर्मेट में सब कुछ दिखता है हमें, क्लियर है। तो इसलिए ना यहाँ पे अपन लोग क्या चल रहा है किसके घर में अपन को अभी नहीं पता करना है, अभी सिर्फ current affairs पे फोकस होना है, समझ रहे हो। एग्जाम तभी निकलेगा जब आपका फोकस यहाँ पर होगा। देखो मैं क्लास ले लेता हूँ तो इसलिए थोड़ा सा टेंशन मत लिया करो, बट आपके अच्छे के लिए मैं बोल रहा हूँ, ठीक है साहिना जी, क्लियर है, चलो बढ़िया, ठीक है, चलो आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग महाराष्ट्र की बात करते हैं, महाराष्ट्र की, तो महाराष्ट्र में Bor tiger reserve, Bor tiger reserve, ठीक है। एक पिछली बार की एक क्लास <laughs> सर आ, आगे देख रहे थे तो मैंने टाइप कर दिया। अरे भाई क्यों टाइप कर दिया, मत नहीं करना है बच्चा, टाइप क्यों करना है ये टाइपिंग अपन को टाइपिंग टाइपिंग तो दिन भर जीवन भर खेलना है। अभी एक घंटे की क्लास है, उसको ध्यान से, मैं मस्ती मजाक में पढ़ा रहा हूँ, लेकिन आपको मालूम है कितने सारे फैक्ट्स कवर कर रहा हूँ मैं आपके लिए, बताओ। टाइपिंग टाइपिंग तो अपन को जीवन भर खेलना है और जीवन भर खेलते ही रहते हैं। चैट्स के दुनिया है, चैट्स का जमाना हो रखा है, ठीक है। चलो यहाँ पे टाइप करने का ये समय नहीं है, अभी अभी पढ़ने का समय है, तो मैं मालूम नहीं है, मैं मस्ती में जरूर बता रहा हूँ, लेकिन ये इतने इंपॉर्टेंट फैक्ट्स हैं ना, ये यही क्वेश्चन उठ के आ जाएगा, ठीक है। फिर महाराष्ट्र का Melghat tiger reserve, Melghat tiger reserve ये हो गया। फिर आप देखें नावेगांव, नावेगांव, नावेगांव गांव टाइगर रिजर्व, क्लियर है। फिर Pench tiger reserve, Pench tiger reserve हो गया। ऐसे ही आप देखें सह्याद्री पर्वत है तो सह्याद्री, सह्याद्री, राइट। ऐसी ताड़ोबा, ताड़ोबा, राइट, तो ताड़ोबा टाइगर रिजर्व हो गए। तो इस तरह से देखो फटाफट आप महाराष्ट्र के भी टाइगर रिजर्व जो है याद कर सकते हैं। बोर टाइगर रिजर्व हो गया, राइट।
दूसरा जो आप देखें मेलघाट टाइगर रिजर्व हो गया, राइट। तीसरा अगर आप देखें जी यहाँ पर देखें कि नावेगांव टाइगर रिजर्व हो गया, ठीक है। फिर आप देखें पेंच हो गया, सह्याद्री हो गया, ताड़ोबा हो गया। ऐसे ही मिजोरम, अब मिजोरम में कौन सा है जी? Dampa, Dampa, D A M P H A, Dampa, right, ये आपको याद रखना है। फिर आप देखें ये सटक जाता है उड़ीसा में, आदमी जो भी होता है ना सटक जाता है ऐसे उड़ता उड़ता, तो सटकोसिया कौन सा है जी? सटकोसिया। और जो सटकता है वो बड़ा सिंपल होता है, तो Orissa Satkosia tiger reserve, Satkosia tiger reserve and Simlipal, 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 ये आपको याद रखना है जी उड़ीसा का। ऐसी फटाफट आप राजस्थान का भी देख लीजिए आप लोग कि भाई राजस्थान में मुकुंदरा हिल्स हैं, रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व है, रणथंबोर हो गया और सारिस्का हो गया, राइट। तो ऐसे करके रणथंबोर एंड सारिस्का ये तो बहुत फेमस है, रणथंबोर, रणथंबोर एंड सारिस्का, ये बहुत इंपॉर्टेंट है आप लोगों के लिए, आप इसको बिल्कुल हल्के मत लीजिएगा, राइट। डायरेक्ट क्वेश्चन आते हैं, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है जी, है ना। सटकोसिया हो गया और वो हम लोगों ने देख लिया, फिर रणथंबोर हो गया और सारिस्का हो गया। फिर ऐसे ही रामगढ़ करके भी जो है अभी हाल ही में बना है 2022 में, तो रामगढ़ विषधारी टाइगर रिजर्व, ये जो रिसेंट वाले होते हैं वो और ज्यादा इंपॉर्टेंट होते हैं। फिर हम बात करें तमिलनाडु की, तो तमिलनाडु के 5 टाइगर रिजर्व हैं, जिनमें से एक हो गई अन्ना की मलाई, ठीक है। तो अन्ना की मलाई, तो अन्ना मलाई, अन्ना मलाई भाई, अन्ना मलाई, राइट। तो अन्ना मलाई आपको याद रखना है जी, राइट, अन्ना मलाई, क्लियर। दूसरा आप देखिए कलाकाद, कलाकाद क्या नाम है भाई, कलाकाद, कलाकाद, कलाकाद हो गया। फिर देखेंगे मुडुमलाई, तो अन्ना मलाई हो गई, तो मुडु ने कहा कि भाई मुझे भी मलाई चाहिए, तो मुडुमलाई, मुडु मलाई, राइट, मुडुमलाई हो गई। फिर आप देखें सत्यमंगलम टाइगर रिजर्व, सत्यमंगलम, तो यहां पर भी आप देखें सत्या मंगलम टाइगर रिजर्व हो गया। फिर आप देखेंगे श्रीवल्ली, श्रीवल्ली भी है यहाँ पर, देख रहे हो श्रीवल्ली, नहीं ये वही वाला है, तेरी झलक असरफी श्रीवल्ली, ऐसा वाला, तो श्रीवल्ली भी है यहाँ पर, तो श्रीवल्ली पुत्र मेगा मलाई, तो देख रहे हो पूरी पूरी मलाई है यहाँ पर देखने को मिल जाएंगे आपके तमिलनाडु में, क्लियर है। तो श्रीवल्ली भी हो गई, राइट, ये मलाई हो गई, मुडु मलाई हो गई, और ऐसे करके कई सारी मलाई आपको देखने को मिल जाएंगी, ठीक है, है ना। चलिए आगे बढ़ते हैं। तेलंगाना के भी अमराबाद टाइगर रिजर्व हो गया और कावल टाइगर रिजर्व हो गया, Amrabad and Kawal tiger reserve Telangana को हो गया। फिर आगे बढ़े जी, फिर उत्तर प्रदेश में देख रहे हो भाई, <laughs> उत्तर प्रदेश में दुधवा टाइगर रिजर्व है, सबको मालूम है दुधवा टाइगर रिजर्व, पीलीभीत भी है। और अभी अभी हाल ही में 2022 में जो बना है वो है Ranipur wild life sanctuary, right, ठीक है। अरे बिल्कुल अलग कॉपी बना सकते हो, लेकिन अभी तो इतना तो याद कर लो, रानीपुर एक बार, रानीपुर आपसे डायरेक्ट ये क्वेश्चन पूछा जाएगा कि रानीपुर वाइल्ड लाइफ सेंचुरी कहाँ पर है, राइट। ऐसे करके जिम कॉर्बेट टाइगर रिजर्व हो गया, ये सबसे बड़ा टाइगर रिजर्व खत्म ही हो गया ये Jim Corbett. Uttarakhand Rajaji tiger reserve हो गया, वेस्ट बंगाल में बक्सर टाइगर रिजर्व हो गया और सुंदरबन टाइगर रिजर्व। एक बार फटाफट पढ़ लो। चलिए ये याद हो गया आप लोगों को, इतनी सारी मैंने बता दिया जी, है कि नहीं? देखो मैंने इसलिए बता दिया क्योंकि ये इंपॉर्टेंट था, राइट। इनकी एक बार अगर आप लोगों ने नाम लिख लिए ना, अब देखो आज की करंट की क्लास में हम लोगों ने एक बड़ा सा टॉपिक जो है कवर कर लिया, और इस टॉपिक से जो भी मतलब जो जो मैंने आपको बताया ना, ये सारा का सारा बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है। Is this very much clear?
राइट। चलिए अब हम लोग आगे बढ़ते हैं। अब जैसा कि अरुणाचल प्रदेश ने अभी तीन डिसीजन दिए हैं, और तीन डिसीजन क्या दिए हैं जी, उन्होंने पहला जो डिसीजन दिया है वो ये दिया है कि हम लोग जो है सॉलिड वेस्ट मैनेजमेंट पे, हैंडलिंग पर काफ़ी ज़्यादा काम करेंगे। चलो भैया अच्छी बात है, कर लो। प्लास्टिक वेस्ट मैनेजमेंट पे भी तगड़ा काम करेंगे, ठीक है भैया ये भी कर लो। फिर वेस्ट मैनेजमेंट को जो भी कंस्ट्रक्शंस फालतू के हैं तो उनको लेकर भी लॉ बनाएंगे। तो ये अरुणाचल प्रदेश ने कुछ डिसीजंस दे रखे थे, न्यूज़ में था इसलिए मैंने बता दिया। अब आपको मालूम है एक विलेज है, एक गाँव है, यूपी का सबसे old tiger reserve Jim Corbett. अच्छा बढ़िया यार, क्या बात है, है ना। अब हम बात करते हैं गुजरात के बारे में। तो भाई आओ पधारो गुजरात में, है कि नहीं। तो गुजरात का एक विलेज है जिसका नाम है ढोडो, लिखो जल्दी, ढोडो। <laughs> नाम देख रहे हो आप कितना तगड़ा नाम है, ढोडो, राइट। तो ये ढोडो जो विलेज है ना, इसको बेस्ट टूरिज्म का अवार्ड मिला है, बेस्ट टूरिज्म। अब आप कहेंगे सर क्यों? तो भाई तुम यहाँ पे जाओगे ना तुम्हें बिल्कुल गोवा वाली बीच वाली फील आएगी, गोवा वाली बीच पे वो वाला जो गाना होता है वो वाला आपको एक फील आने लगेगा। आप बस डीजे बजाओ, जेबीएल का मार्शल का स्पीकर लेकर आओ और वहां पे बजाओ डीजे, राइट, तो आपको फील आएगा। अब आप कहेंगे सर कैसे फील आएगा, तो ये देखो आप, शायद इसका फोटो भी था कहीं पर। अरे यार गोवा वाली बीच का फोटो कहाँ गया? अरे यार ये तो ये देख लो, ये यहाँ पे रह गया। Dhordo in Gujarat Kutch gets best tourism village. बस आपको इतना याद रखना है। देख रहे हो आप लोग गोवा वाली बीच पे ये हट्स बने हुए हैं, ये पानी भरा हुआ है, ये हट्स बने हुए हैं, ये पानी भरा हुआ है, तो बिल्कुल मतलब माहौल है बिल्कुल क्लीनली, राइट। तो ये आपको याद रखना है जी, बिल्कुल बिल्कुल। सृजन जी चले आओ, तुम चले आओ तो मेरे को वीडियो कॉल करके जरूर बता देना, और वीडियो करके तुम यूट्यूब पे डाल देना, सब लोग देख भी लेंगे, लिंक भी भेज देना, ठीक है। मैं प्लेटफॉर्म इस पे बड़े तरीके से पढ़ा बता भी दूंगा कि देखो अगली बार के ये सृजन भाई हैं तो होके भी आ गए, क्लियर है। तो Dhordo in Gujarat Kutch gets best tourism village, ये आपको याद रखना है, क्लियर है। तो यहाँ पे आपको याद रखना है, क्लियर है। ये आप लोगों ने देख लिया जी गोवा वाली फील, है ना, तो ये हम लोगों ने देख लिया। फिर this village is situated within Bhuj taluk in the edge of the Indo Pakistan border. देख लो आप चले जाना, लेकिन वहां पे ऐसा ना हो कि तुम फील फील में चल पाकिस्तान पहुंच गए, तो धोखे से पाकिस्तान नहीं आना है आपको, नहीं तो वहां से वीडियो कॉल भी नहीं कर पाओगे, ध्यान रखना, क्लियर है। सरस्वती कुशवाहा जी की पहली क्लास है, सरस्वती जी मजा आया कि नहीं आया? मजा आना चाहिए, ठीक है। तो सरस्वती कुशवाहा जी को सब लोग नमस्कार करेंगे, <laughs> ठीक है, तो सब लोग नमस्कार करें सरस्वती जी को। आगे बढ़ते हैं हम लोग। The village is home to an annual three month festival जिसका नाम है रण उत्सव। ओहो देख रहे हो रण उत्सव, तो रण उत्सव, रण उत्सव यहाँ पे मनाया जाता है, उत्सव, क्लियर है। तो ये भी हम लोगों ने देख लिया है। चलिए अब आगे बढ़ते हैं गाइस, हम लोग आगे बढ़ते हैं गाइस। तो यहाँ पर आप देखते हैं सरस्वती जी एंथूरियम फेस्टिवल जो है सेलिब्रेट करा जा रहा है with fervour and enthusiasm in Mizoram. तो एंथूरियम फेस्टिवल मतलब इतने सारे फेस्टिवल होते रहते हैं भारत में, मुझे तो मतलब टाइम ही नहीं मिल पा रहा है। मैं करंट अफेयर की क्लास लेता हूँ तो मेरे को टाइम मिलता ही नहीं है जाने का, कोई ना यहीं पे पढ़ा के खत्म कर देते हैं। तो मिजोरम, तो मिजोरम में एंथूरियम फेस्टिवल बना हुआ है, तो ये आप याद रखना, एंथूरियम, एंथूरियम लिख लो जल्दी। और आप कहेंगे सर इसका नाम ऊटपटांग सा नहीं है, एंट पूरियम, एंथूरियम, पूरियम, राइट, इसका नाम बड़ा ऊटपटांग सा लग रहा होगा, लेकिन एंथूरियम के मामले में खास बात क्या है, राइट, इसकी ये खास बात है कि इस फेस्टिवल के तहत जो है ना, मतलब फूल मूल एंड ऑल लगाए जाते हैं, तो tourism, culture, music, fashion show, सब कुछ, हैंडलूम्स, गेम्स, हैंडीक्राफ्ट्स, ये सब वही है। फेस्टिवल है तो फेस्टिवल वही है, मेला दिनों का आता है, एक बार आता है और फिर आके चला जाता है, वही वाला गाना बजता होगा और वैसी वैसी यहाँ पे, ठीक है। तो ये आपको देखना है, क्लियर है। अरे भैया जे जे सर बहुत अच्छा पढ़ाते हैं, आप बहुत अच्छा, अरे भैया अर्पित चौहान जी उनकी क्लास को देखो, वो गुरुजी हैं, गुरुजी, जे जे सर गुरुजी हैं, ठीक है। तो he is awesome teacher, right. तो जरूर उनकी क्लास देखा करो, हम हमारे को रिकॉर्डेड देख लिया करो तुम, ठीक है। <laughs> ठीक है, चलो कोई ना, ठीक है, थैंक यू अर्पित जी। आगे बढ़ते हैं हम लोग। यहाँ पर in Mizoram two day long anthurium festival begin with festivals. ओहो हो, देख रहा हूँ enthusiasm at Reiek in Mamit district, that's all. तो इतना अपन को याद नहीं करना है, ये याद नहीं करना, आपसे बस इतना पूछा जाएगा कि एंथूरियम जो फेस्टिवल है कहाँ सेलिब्रेट करा जाता है, तो वो है मिजोरम, मिजोरम। क्लियर है जी अर्पित, समझ में आया? क्लियर है? नहीं है, राइट। तो ये आपको याद रखना है। अब कब लगता है, तो ये अभी लगा है हाल ही में, इसलिए तो हम बात कर रहे हैं। देखो 20 अक्टूबर को लगा था ये। अब ये कुछ न्यूज़ेस छूट भी गई थी, तो इसलिए मैं आप लोगों के लिए कवर करवा रहा हूँ। आप लोग टेंशन में थे ना कि सर 2-3 दिन की न्यूज़ कैसे, तो वो ऐसे करके धीरे धीरे करके हम कवर करवा देंगे, डोंट वरी, क्लियर है। फिर festival origins are tied to large scale production of anthurium flower. अब एक फ्लावर होता है उसके नाम पे ये रखा गया है, तो मैंने आपको बताया ना फ्लावर होता है एक, वही जैसे लाल गुलाब आप लोग देते होंगे ना किसी को, नहीं दिया, दिया जाता है लाल गुलाब, ठीक है। तो इस तरह से anthurium flowers by Mizo women, ये आपको याद रखना है। Is this very much clear guys? Clear है, बढ़िया। अब हम लोग चलते हैं क्वेश्चंस की तरफ, कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं, राइट, कुछ क्वेश्चंस कर लेते हैं यहाँ पर। जैसे what is the name of the stealth guided missile destroyer officially transferred to the Indian Navy on October 2023? Timer नहीं लगेगा, टाइमर, टाइमर लगा दो ना, बताओ जरा आंसर। टाइमर लगाया करो, ठीक है, अब अगली बार से कोई ना गाइस, तो टाइमर नहीं लगाया, पर यहाँ पे अब आप लोग देख लीजिए कुछ क्वेश्चन हम लोग पढ़ लेते हैं। आपको मालूम ही है अभी हाल ही में, राइट, तो इसका आंसर सारे बच्चों ने दे दिया है, C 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 C, क्या बात है, सब लोगों ने आंसर दे दिया है। तो एवरीवन गॉट पूरा, क्या बोलते हैं, 1 लाख रुपया, जो <laughs> कौन बनेगा करोड़पति मिलता है केबीसी में। चलिए बहुत बढ़िया। तो ये आप लोग जानते हैं, हम लोगों ने कल ही पढ़ा था कि Imphal stealth guided missile destroyer was officially transfer to the Indian Navy on twentieth of October 2023, ये अपन को याद रखना है, क्लियर है। फिर हम बात करते हैं operation Sajag, that was recently in news was conducted by whom. तो ऑपरेशन सजग की अगर हम लोग बात करें तो ऑपरेशन सजग कैसे संबंधित है, बताओ भाई। यस, नीरज गुप्ता, लवी, ज्योति, दिव्या, संध्या, साहिना, अनुपमा, अविनाश, सारे के सारे बच्चे, सरस्वती कुशवाहा जी, सब लोग बताइए। यस, डाउनलोड किए हम सर पेड कोर्स का नाम क्या है? तो सक्षम करके नाम है सरस्वती जी, सक्षम करके नाम, राइट। अच्छा पूर्णिमा को नहीं मालूम, उसने एक्स लिख दिया, ठीक है, बढ़िया बढ़िया। तो यहाँ पे इंडियन कोस्ट गार्ड, बहुत बढ़िया, राइट। तो ऑपरेशन जो सजग है ना, ये कोस्ट गार्ड की एक एक्सरसाइज है, ये अपन को याद रखना है। Along the west coast, drill aimed to involve all the stakeholders of coastal, मतलब देखो अब हिंदी इंग्लिश यहाँ पे मत फंसना, कोस्ट गार्ड है मतलब याद रखिए कि कोस्टल सिक्योरिटी सिस्टम से ये संबंधित है। अब हम लोग नेक्स्ट क्वेश्चन की तरफ चलते हैं, बताइए यार फटाफट। Yes, try to give answer to this question man. Yes, America समाचार और विश्व रिपोर्ट द्वारा 2023 सर्वश्रेष्ठ देशों की रिपोर्ट के अनुसार कौन सा देश दुनिया में सर्वश्रेष्ठ स्थान पर है? देख रहे हो विनोद, देख रहा है विनोद, भारत का नाम नहीं है यहां पर, तेरा खून नहीं खोल रहा है क्या? अरे रहने दो, बाद में लगा देना, कल से लगा देना है ना टाइमर जरूर, ठीक है। अकॉर्डिंग टू 2023 का रिपोर्ट, ये अपन को याद रखना, काफी सारे बच्चों ने आंसर दे दिया है जी। सो आंसर इज स्विट्जरलैंड। देखो बेस्ट कंट्रीज रिपोर्ट यूएस ने निकाली है, वो है स्विट्जरलैंड। तो अब आप लोग ये बताइए कौन कौन स्विट्जरलैंड जाने वाला है? यस आशुतोष जी बताइए कौन कौन स्विट्जरलैंड जाने वाला है, राइट। इसका आंसर है जी स्विट्जरलैंड, भाई डेनमार्क नहीं है, स्विट्जरलैंड है, राइट। तो ये आपको याद रखना है, best country in the world में स्विट्जरलैंड आ रखा है। देखो पावर हो, प्रॉस्पेरिटी हो, क्वालिटी लाइफ हो, एंटरप्रेन्योरियल हो, राइट, कल्चरल हो, सब कुछ, सब कुछ जो है ना ये स्विट्जरलैंड में काफी अच्छा है, राइट। चलिए क्या बात है, आगे बढ़ते हैं। अब हम लोग एक और क्वेश्चन कर लो, एक और, which initiative has been launched by the Punjab government to make the state completely drug free? ओहो हो हो, देख रहे हो आप लोग, पंजाब को ड्रग से मुक्त करवाया जा रहा है। ये उन लोगों के लिए एक बैड न्यूज है जो लोग ड्रग में पड़े रहते थे, बिल्कुल कबीर सिंह की तरह। तो कबीर सिंह परेशान हो जाएगा, कबीर सिंह परेशान हो जाएगा। मेरे को आज मालूम है सपना आया कि भाई पूरे इंडिया में गुटखे बंद। मैं, मैं कह रहा कि यार गुटखे बंद हो गए पूरे के तरी, पूरे तरीके के, मस्त, तो अच्छा लगा सुन के। पर सुबह उठा कोई बंद नहीं हुआ है, सुबह सुबह ही खैनी गुटखा बीड़ी सिगरेट सब चल रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आप देखिए जी, सब लोगों ने आंसर दे दिए होप इनिशिएटिव, राइट। तो ये आप लोगों ने आंसर दे दिया है, राइट। तो होप इनिशिएटिव ओके। आगे बढ़ते हैं अब हम लोग, राइट। अब हम लोग देखो ये सब अब हम लोग कवर करेंगे बाद में, थोड़ा बहुत और है, लाइक दो तीन चीजें हैं, लेकिन अभी हम लोग why should we write answers पे थे, तो पहले स्कोर कवर कर लेते हैं, क्लियर है। थोड़ा बहुत है वो हम लोग कल कवर कर लेंगे, राइट। अब देखिए मैं आप लोगों को बता रहा था ना कि हम लोगों को आंसर क्यों लिखना है। आप कितने बच्चे पहली चीज तो ये बताइए सहमत हैं कि हाँ सर आप आंसर राइटिंग की कुछ बेसिक सी क्लास ले लीजिए, क्योंकि देखो मैं इसलिए ले रहा हूँ, इसलिए ले रहा हूँ कि आप लोगों को ये जो है ना आ, पता होना चाहिए कि आंसर को लिखा कैसे जाता है, राइट। सरस्वती जी आज आप पहली बार आए, आप देखना आज मैं मोटिवेट कर दूंगा कि हर बच्चा आंसर लिखे, है कि नहीं है? मोटिवेशन बहुत जरूरी है क्योंकि आप लोगों को धकाना पड़ता है थोड़ा सा, राइट। तो यहाँ पर आप देखें ना, आंसर लिखना क्यों जरूरी है, क्योंकि जब आप रोज आज से आंसर लिखना चालू करेंगे, जब आप रोज रेगुलर बेसिस पे आंसर लिखेंगे तभी आपका उद्धार हो पाएगा। क्लियर है? तो why should we write answer, सबसे पहली चीज आपकी जो आंसर शीट है वही आपका आई कार्ड है। जैसे यहाँ पर आपके कमेंट्स, मेरे को ऐसा लगता है कि आपका आई कार्ड है, आपके कमेंट से पता चलता है कौन सा पर्सनैलिटी कैसी है, राइट। तो answer sheet is very important, सबसे पहली चीज, राइट। दूसरी चीज है कि तुम क्राउड से कैसे अलग हो गए। जैसे मैं 10 आंसर्स देखता हूं, 10 में से सिर्फ एक लेकर आता हूं, एक लेकर आ रहा हूं मतलब उनका आंसर थोड़ा बेस्ट है, right, as compare to others, right. फिर हम बात करें make notes as per your answer writing. सबसे इंपॉर्टेंट क्या होता है कि भाई आप जो भी बना रहे हैं नोट्स को फॉर्मेट में बनाए, राइट, और नोट्स को बनाए as per your answer writing, ये भी बहुत इंपॉर्टेंट है। Is this very much clear? जैसे आप अभी लिख रहे हैं, अब आपने हेल्थ को लेकर अभी मैंने कुछ स्कीम बताई तो उसको आपने लिख लिया, अभी मैंने डिफेंस में जापान ने कुछ करा उसको लेकर लिख लिया, कोई ऑपरेशन चल रहा है उसको लेकर लिख लिया, उत्तर प्रदेश में कोई डिजिटल डॉक्टर इनिशिएटिव चला है तो वो हेल्थ से रिलेटेड आप उसको डाल दीजिए। तो ऐसे एक इनिशिएटिव नहीं, एडुकेशन है तो एडुकेशन को लेकर भी कुछ इनिशिएटिव चल रहा है उसको लेकर डाल दीजिए। तो ये सब चीजें मालूम है क्या कर रहा है, ये आपके आंसर को एनहांस कर रहा है। करंट अफेयर के बिना याद रखना तैयारी नहीं होगी। आप कितने ही सक्षम बैच में स्टैटिक पोर्शन पढ़ लो, कितना ही हिस्ट्री पढ़ लो, कितना ही ज्योग्राफी कर लो, कितना ही पॉलिटी पढ़ लो, लेकिन अगर आप ये current affairs नहीं पढ़ोगे तो ये आपके आंसर को क्या करेगा जी, बिल्कुल अपंग कर देगा, हैंडीकैप कर देगा। क्योंकि आपको उत्तर प्रदेश में क्या चल रहा है, आपके भारत में क्या चल रहा है, वो जब तक आप अपने आंसर के कंक्लूजन में नहीं डालेंगे, अपने आंसर्स के स्ट्रक्चर में, कंटेंट में नहीं डालेंगे, तो आपका आंसर सफिशिएंट नहीं होगा। Is this very much clear, है ना? तो ये हो गया पहली चीज। अब देखिए, मैंने आप लोगों को कल बताया कि जब भी आप आंसर लिखें तो सबसे पहले क्या होता है, सबसे पहले क्वेश्चन को रीड करो। क्वेश्चन क्या है, तुम कभी कभी ऐसा होता है ना कि बच्चे सुनते ही नहीं है ढंग से, उन्होंने क्वेश्चन को ढंग से पढ़ा ही नहीं और आंसर देना चालू कर दिया, राइट पूजा। तो सबसे पहले क्या करना है, try to read questions in between the lines. UPSC का तो फंडा यही है, UPPSC में जो क्वेश्चंस होते हैं ना बड़े ट्रिकी होते हैं, राइट, तो बड़ी प्रॉब्लम होती है ना, धीरे धीरे वो समझ में जाएगा ज्योति जी। तो होता क्या है ना, आपको सबसे पहले क्वेश्चंस को रीड करना है, that too between the lines, पहली चीज। दूसरी चीज क्या है, give same exams many times. मतलब जब आप रोज पर डे के बेसिस पे दो आंसर्स लिखेंगे, अब जरूरी नहीं है कि टीचर आपको क्वेश्चन दे, आप खुद से कोई क्वेश्चन उठाइए और क्वेश्चन का आंसर लिख दीजिए और भेज दीजिए ग्रुप पर, राइट। आप खुद से एक इनिशिएटिव चला सकते हैं, मधु मोटिवेशन जी, राइट। तो याद रखना है कि आप पर डे खुद से एक क्वेश्चन, दो क्वेश्चन लिखिए और सेम बेसिस पर जब एग्जाम करीब आने वाला होगा तो पर डे दो घंटे बैठ के, तीन घंटे बैठ के उसी के तर्ज पर आप क्या कर रहे हैं, आंसर को लिखें, क्वेश्चन पेपर को सॉल्व करें, राइट। तो ये एक प्रैक्टिस होती है। मैं वही बोलता हूँ ना, he who sweats more in training bleeds less in war, right. तो जो जे जे सर करवा रहे हैं उसको भी आप डेली लिखिए, वो लिखिए आप, वो आपके लिए हेल्पफुल हो सकता है, है ना। तो वो चीजें आप करिए, जहां से आपको देखो जहां से फायदा मिल रहा है, अल्टीमेटली एग्जाम आपका है, मर्जी आपकी है, आपको एग्जाम निकालना है, राइट। तो जहां से फायदा मिल रहा है वहां से आप फायदा लीजिए। डेयर इनिशिएटिव जे जे सर का चल रहा है, तगड़ा है वो इनिशिएटिव, आप उस पर काम करिए, राइट। तो ये चीज आप कर सकते हैं। फिर हम बात कर सकते हैं बिफोर ओरिजिनल एग्जाम्स। मैं क्या बोल रहा हूं जी, write exam many times, same exam many times before original exams. फिर practice on PSC UPSC style paper. ये नहीं कि तुमने अखबार का पेपर में कोने में कहीं खरोच करके आंसर लिख दिया, नहीं, UPPSC स्टाइल के पेपर को लीजिए, यूपीपीसीएस के स्टाइल के पेपर को लीजिए और उसमें जैसा एग्जाम में पूछा जाता है उस तरह से आप लोग भी लिखिए, राइट। तो ये इंपॉर्टेंट है। Then write full length paper many time, full length अभी नहीं, आने वाले समय में, राइट। अभी तो आप लोग पर डे के दो क्वेश्चन तीन क्वेश्चन भी लिखे हैं। अभी आप लोग देख रहे हैं ना, मैं जानता हूं यहाँ पे हजार लोग क्लास देखते हैं, मुश्किल से पांच सात तो आंसर्स आते हैं। चलो कई लोग ये शर्मा जाते होंगे ये वो सोच के कि हम अपना आंसर दे देंगे तो ऐसा ना हो कि अमन सर का पेपर निकल जाए, है कि नहीं। ये भी कई लोग सोचते होंगे ये दूसरों का पेपर निकल जाए। तो भैया देखो, ये एजुकेशन इंडस्ट्री है, यहाँ पे सब अपने आप में अद्भुत हैं, ठीक है। तो किसी के आंसर से किसी का पेपर नहीं निकलेगा, लेकिन जब आप इंटरेक्ट करते हैं ना तो आपको पता चलता है कि मार्केट में चल क्या रहा है। आपको पता चलेगा कि मेरा आंसर जो अमन सर ने चेक करके बताया, इस आंसर की क्या खास बात थी और दूसरे के आंसर से आप कैसे सीखते हैं। असली इंसान वही है जो दूसरे के चीजों से, दूसरे के दुख दर्द पीड़ा से सीखे कि भाई हमारे पास ऐसा दुख दर्द ना है। समझ रहे हो, समझ पा रहे हो ना क्या बोल रहे हैं। जैसे हम अगर चार बार पांच बार फेल हुए हैं तो हमें मालूम है कि इतने तरीके हैं, इससे फेल हो गए ही हो गए। आप न्यूज़पेपर फॉर एग्जाम्पल दिन भर में चार घंटे पढ़ोगे और अमन सर की क्लास आधे घंटे की ले लोगे, एक घंटे की ले लोगे, तो आपका चार घंटे बच गया। करंट अफेयर कोई अगर बना के ला के आपको दे रहा है तो भाई उससे अच्छी चीज क्या है, मार्केट से एक मैगजीन उठाओ, खत्म कर दो, राइट। तो यहाँ पे क्या करना है जी, write on PSC UPSC style paper. जो भी पेपर आता है जैसा आता है वैसे पेपर में लिखो और फुल लेंथ पेपर को आप लिखिए, ये आपको याद रखना है। फिर एक और अच्छी चीज जो आप कर सकते हैं गाइस, अविनाश जी, राइट, यहाँ पे सरस्वती जी, आप लोग क्या कर सकते हैं, पहली चीज कि अच्छे दोस्तों को बनाओ, राइट। क्या होता है, जैसे मैं अपने बारे में बताता हूँ तो मेरे साथ का जो दोस्त ग्रुप, जो पीयर ग्रुप था ना, मतलब मैं क्या बताऊं कि ऐसे लोग थे, ऐसे लोग थे आज सारे के सारे आईएएस, सारे के सारे, राइट। मैं टीचर हो गया, <laughs> टीचर हो गया, लेकिन मेरे पास अटेम्प्ट्स भी है, ऐसा नहीं है, मेरे पास अभी भी काफ़ी अटेम्प्ट्स हैं, राइट। तो हम तैयारी भी कर रहे हैं, UPPSC का पेपर दे रहे हैं, तो इंटरेक्शन जरूरी है, राइट। जैसे आप तीन दोस्त बनाइए, तीन अच्छे दोस्तों में समझ में आ रहा है कि हाँ भाई प्रकृति सैनी जो है बहुत अच्छे से आंसर लिखती हैं, मयंक मिश्रा जी भी अच्छा लिखते हैं और अंशुल जी भी लिखते हैं, राइट, मान के चलिए। तो इन तीनों ने अपना एक ग्रुप बना लिया। अब पर डे जो है तीनों के तीनों जी, कोई फ्रेंड नहीं है भैया, हम फ्रेंड है, जब आपका कोई फ्रेंड नहीं है तो यहाँ पे हम भी तो आंसर दे रहे हैं, क्वेश्चन दे रहे हैं, तो आप हमारे ग्रुप पे सेंड कर दीजिए, है कि नहीं है, तो टेंशन मत लो। तो यहाँ पर क्या है जी पूजा मैडम कि आप दो तीन लोगों का ग्रुप बना लीजिए। अब दो तीन लोगों में जैसे एक बंदा है वो पर डे क्वेश्चन डालेगा, वो भी आंसर लिखेगा और दो तीन लोग वो भी आंसर लिखेंगे। फिर दूसरे दिन टर्न दूसरे बंदे का होगा, वो लिखेगा आंसर, मतलब दो क्वेश्चन डालेगा वो भी दूसरा वाला, फिर तीनों आंसर लिखेंगे और तीनों चेक भी करेंगे। फिर तीसरा वाला होगा तो तीसरा भी ऐसे कर सकता है। तो इससे क्या होता है, आपका एक ग्रुप बनाइए, आपके आसपास का ग्रुप ऐसा होना चाहिए जो आपको मोटिवेट करे। ये डिमोटिवेटेड वाले ग्रुप को तो छोड़ दो, आग लगा दो उनको। ऐसे अगर दोस्त मिलते हैं ना तुम्हें तो बिल्कुल मतलब बिल्कुल मैं बोल रहा हूँ पतंग कन्नी काट लो उनसे, भूल जाओ उन्हें, क्योंकि आपको ऐसे दोस्त मिलेंगे। दस में से सिर्फ दो दोस्त बनाओ। एक प्रिंसिपल होता है टेन और नाइन्टी परसेंट का। कई लोग हैं वो नाइन्टी परसेंट लोगों को दोस्त बनाते हैं, नाइन्टी परसेंट दोस्त जो हैं आपके दस परसेंट भी काम नहीं आते, लेकिन दस परसेंट ऐसे दोस्त बनाओ जो आपके साथ जीवन भर आपको हेल्प करें। तो ये जो टेन परसेंट लोग मीन्स चार आठ दोस्त या बीस दोस्त बनाने से बेटर है दो अच्छे दोस्त बना लो आप, राइट। वो अच्छे दोस्त आपके साथ हेल्प करेंगे, आपको सपोर्ट करेंगे, आपके आंसर राइटिंग को चेक करेंगे, तो ऐसा आप करके ग्रुप बना सकते हो, राइट। तो ये एक अच्छी चीज है, राइट। तो डू आंसर राइटिंग डेली, ये आपको याद रखना है पहली चीज। तो उससे क्या होता है, एक मोटिवेशन बना रहता है आपके खुद के ग्रुप में, राइट सहीना जी। अब आप देखें, make blue print print of your own model answer. मतलब आपको मालूम है कि अमन सर बार बार बोलते हैं क्लैप टेक्निक के बारे में, क्लैप टेक्निक, क्लैप टेक्निक। अब क्लैप टेक्निक क्या है बताओ जरा, कौन बताएगा क्लैप टेक्निक के बारे में? बताओ भाई बताओ, क्लैप टेक्निक, ताली बजा के आंसर है ना। मैं बार बार बोलता हूं कि क्लैप के तहत मतलब कंटेंट होना चाहिए, लैंग्वेज होना चाहिए, अप्रोच होना चाहिए, अप्रोच के बाद क्या होना चाहिए, प्रेजेंटेशन होनी चाहिए, ठीक है, और सबसे आखिरी में स्ट्रक्चर होना चाहिए, राइट। तो जब ये चार पांच चीजें अगर आपके आंसर में रहेंगी तब आपका आंसर बेस्ट बनेगा, अदरवाइज आपका आंसर घटिया हो जाएगा, राइट। तो इन सब चीजों पे आप काम करिए तो आपको ब्लूप्रिंट समझ में आएगा कि हाँ मेरा आंसर राइटिंग का स्टाइल कैसा है। आपको ये समझ में आएगा कि उत्तर प्रदेश के भी करंट अफेयर कहाँ पे डालना है। आपको ये समझ में आएगा कि भारत के इंटरनेशनल न्यूज, इंडियन न्यूज, जैसे फॉर एग्जांपल क्वेश्चन पूछा गया है हेल्थ के बारे में, तो आप हेल्थ को लेकर किस तरह से बेस्ट तरीके से आंसर को लिख सकते हैं, राइट। तो ये चीजें हमें मालूम होनी चाहिए। Read the keywords of the question. कई बार क्या होता है वहां पे पूछा गया है डिस्कस, डिबेट, राइट, लेकिन आप उसको पढ़ ही नहीं रहे। देखो एक्सप्लेनेशन लिखा हुआ है कि एक्सप्लेन दिस, तो अलग चीज है, डिस्कस मींस अलग चीज है, क्रिटिकली एनालिसिस लिखा है तो it is also different, right. तो याद रखना है कि आपको करना क्या है ना जी, आपको अपने कीवर्ड्स पे ध्यान देना है, राइट। मधु मोटिवेशन, राइट, महिमा समझ में आया कि नहीं आया? ठीक है, ये आपको इस तरह से करना होगा। और फिर आपको क्या करना है, identify what examiner is trying to ask. पहली चीज तो यही है कि एग्जामिनर क्या पूछना चाह रहा है, राइट। एग्जामिनर कुछ पूछ रहा है, तुम लिख कुछ रहे हो, तो भाई गुस्सा आएगा कि नहीं आएगा? मैं यहाँ पे पूछ रहा हूँ कुछ और यहाँ पे बातें चल रही हैं कुछ और, ठीक है, तो दिक्कत होती है, मैं कभी-कभी चिढ़ भी जाता हूँ, राइट। तो ये अपन को याद रखना है। तो identify what examiner is trying to ask, right, तो ये आपको करना होगा। अब देखो आंसर लिखना क्यों है, आप कहेंगे कि सर क्यों लिखें हम आंसर, हमारा पेन का इंक खत्म हो जाता है, इसका पैसा सरकार देगी। <laughs> कई लोगों के मन में आता होगा, आता है कि नहीं आता है? बताओ भाई, अंशुल भाई आता है कि नहीं आता है?
डिफरेंट क्या होता है वो मैं बताऊंगा, मधु बताऊंगा, बाद में बताऊंगा, राइट। सब में डिफरेंस मैं बताऊंगा, डोंट वरी। धीरे धीरे अब हम आंसर राइटिंग की 10 मिनट की आखिरी की क्लास लेते हैं, बस 10 मिनट लेता हूं मैं आप लोगों के लिए लेता हूं, ठीक है। इवैल्यूएट इन सब में वर्ड्स में डिफरेंस होते हैं थोड़े थोड़े, तो वो मैं बताऊंगा, राइट, डोंट वरी। तो यहाँ पे why should be right answer, तो सबसे पहली चीज like why should be right answer, तो वाई शुड बी राइट, हाँ अब देखो जब भी आप आंसर लिखें ना तो उसमें कुछ चीजें बहुत ज्यादा जरूरी होती हैं। जैसे फॉर एग्जाम्पल यहाँ पर आप देखें कि भाई डायरी बना लो वर्ड्स की, अच्छे अच्छे वर्ड्स की। जैसे फॉर एग्जांपल अगर मेरे से पूछा है कि sir what do you mean by democracy, तो मैं अब्राहम लिंकन की एक कोटेशन के बारे में लिख दूंगा, या मैं बोल दूंगा कि भैया democracy is all about three D structure. आप कहोगे कि सर ये थ्री डी क्या हो गया, तो थ्री डी में मैं लिख दूंगा कि भाई democracy is all about debate, discussion, dialogue, debureaucratization या फिर डिसेंट्रलाइजेशन। डिसेंट्रलाइजेशन। अब देखो मैंने अपने आंसर में थ्री डी नहीं, मैंने तो भाई फोर डी लिख दिया, हटाओ लग फाइव डी लिख दिया, अब आप बोलोगे तो टेन डी भी लिख दूंगा। तो मैंने अपने आंसर को एक अच्छा, एक मतलब बोल सकते हैं ना, एक स्टार्टिंग अच्छी दे दी। भाई डेमोक्रेसी के बारे में पूछा तो अमन सर ने तो democracy is all about debate, discussion, dialogue, debureaucratization, decentralization, हटाओ अलग, ठीक है। तो ठोको ताली, मतलब समझ रहे हो आप कि एक डेटा की बुक होनी चाहिए, यहाँ पे डेटा लिखा हो, इस तरह के वर्ड्स हो, राइट, जहां पर आप चीजों को एक्सप्लेन कर सके। अब आप देखो यहाँ पे डिबेट मतलब बातें करना, ये हमारी क्लास भी तो डेमोक्रेटिक है, मैं यहाँ पे सबसे बातें करता हूँ। फिर डिस्कशन मीन्स व्हाट, कि भाई हम लोग डिस्कस भी कर रहे हैं, डिबेट हो रही है, डिस्कशन हो रहा है। डायलॉग मतलब हम अपनी बात को रख पा रहे हैं। फिर डीब्यूरोक्रेटाइजेशन मतलब ब्यूरोक्रेसी अपने आप को इतना ऊंचा ना समझे कि हम ही भगवान है। होता है कि नहीं होता है? कोई देखा होगा तुम लोगों ने कि भाई अधिकारी बना नहीं, उसको ऐसा लगता है कि हम तो भगवान हैं ऑलरेडी, बिल्कुल ऐसे टाई कोट पैंट पहन के उन्होंने कहा कि जनता तो जनता है, पगली है, राइट। ऐसा अप्रोच नहीं होना चाहिए। डेमोक्रेसी हमेशा क्या बात करता है, डिसेंट्रलाइजेशन की, पंचायती राज इंस्टीट्यूट्स की। तो ये जो है इतने छोटे सी लाइन में आपको समझ में आ गया कि हाँ भाई अमन सर का आंसर में दम है। मतलब कोई भी पढ़ेगा तो उसको मतलब बुरा तो नहीं लगेगा। कितने लोगों ने उनको बुरा लगा? बुरा लगा है क्या? चलो भैया हटा देंगे, ठीक है। तो of the people, for the people, by the people. Democracy is not about of the people, देख रहे हो, of the people, of. Democracy is not about by the people, ये जो आज के समय में चलता है बाय द पीपल, भाई 500 दिया, देसी ठर्रा दिया, खत्म बात। By the people, of the people, by the people, for the people, समझ रहे भाई, लोगों को ही दूर कर दिया, राइट। तो मोबोक्रेसी नहीं है भारत में, डेमोक्रेसी है। तो आपसे अगर कोई भी क्वेश्चन पूछा जाता है ना तो उसके अप्रोच को पकड़ना है। जब मैं अभी आप लोगों की डिजास्टर मैनेजमेंट की क्लास लूंगा ना, आप उस क्लास को लाइव ही अटेंड करना, जितने बजे भी हो, जब भी हो, राइट, लाइव ही अटेंड करना है। लाइव क्लास का अलग ही मजा होता है। तो इसमें समझ में आया कि नहीं? बिल्कुल मैं दे दूंगा रश्मि बालाजी, अभी आप थोड़ा सा आंसर राइटिंग के कंटेंट को एनरिच करिए, अभी आप खुद से लिखिए, ठीक है, क्योंकि मैं चेक नहीं कर पाऊंगा ना अभी, अभी मैं आप लोगों के लिए एक अपना खुद का एक आंसर राइटिंग का कंटेंट रोज लेकर आता हूँ। समझ में आया ना अविनाश, समझ में आया? हंस रहे हो, हंस हंस के कौन कौन गिर गिर पड़ रहा है। कितने बच्चे हैं मेरी क्लास को <laughs> मैं हंसते रहते हैं, बताओ। देखो मेरा ये मानना है सुबह सुबह की क्लास होती है, आप लोग भी दिन भर के थकान रहेगी, तो इसलिए सुबह सुबह एक अच्छा सा एक मतलब टेंशन ना हो। करंट अफेयर पढ़ो तो करंट अफेयर में ऐसा हो कि लाइक कि हाँ यार मजा आ गया, बस वही होना चाहिए, राइट, समझ रहे हो? तो ये सब चीज़ें हैं। डिजास्टर मैनेजमेंट क्लास बिल्कुल मैं स्टार्ट करता हूँ, डोंट वरी, बिल्कुल करता हूँ मैं, राइट। तो यही है। अब देखो कल हम लोग और भी चीज़ों पे डिस्कस करेंगे कि भाई आंसर्स को कैसे लिखा जाता है, कैसे लिखना चाहिए, राइट। तो ये सब चीज़ें हम लोग, Saina don't want any unnecessary, अरे कोई दिक्कत नहीं है सिस्टर, कोई दिक्कत नहीं है, आप ऐसा चिल रहा करो। मैं, मेरी एक खास बात है, मैं कभी बुरा मानता ही नहीं, ठीक है। बुरा क्यों मानना है, ठीक है। अब आपने कोई गलती करी, मैंने बता दिया, आपने उसको चेंज करा। देखो दिमाग खराब किसी भी टीचर का तब होता है जब वही गलती एक बंदा दो बार, तीन बार, चार बार दोहराता है। आप अगर पहली बार में इतने अच्छे से आपको समझ में आ गया, आज आपको समझ में आ गया कि हाँ सर ने ये चीज़ों को समझा है, तो इससे बेटर क्या हो सकता है। समझ तो आया सर, लेकिन बहुत टेंशन बढ़ रही है, अब क्या करें और कैसे, ऐसा लग रहा है बहुत पीछे हूँ। अरे यार पीछे तो तुम मतलब ये मेंटली देखो एक चीज़ याद रखना कि जिस दिन, जिस समय, जिस क्षण आप ये सोच लें कि ये मेरे से नहीं होगा, उसी टाइम आपकी 50% प्रिपरेशन खत्म पे है। फातिमा जी, उसी टाइम पे अगर आपको ये लग रहा है ना कि जिस टाइम पे मेरे से नहीं होगा या नहीं हो पाएगा, उस टाइम पे 50%, लेकिन तुम्हारे अंदर में ये होना चाहिए कि कैसे भी करके हमें तो निकालना है, अब इम्प्रूव करना है, कि कैपेबिलिटी नहीं है, दूसरों से सीखना है, राइट। अगर आप इस तरीके का अप्रोच रखेंगे तो आपका एग्जाम भी निकलेगा और आप लंबे समय तक टिक भी पाएंगे, राइट। तो जो भी करो भाई, बिल्कुल मतलब कड़क डिसीजन लो, और एक बार डिसीजन ले लिया तो रुकना नहीं है, थमना नहीं है, राइट। तो इसलिए मैं बोलता हूँ if you are working without plan it means planning to fail. तो फेल नहीं होना है, और जहां तक हो सकता है मैं आप लोगों तक रोज सुबह आता हूँ, मेरा कोशिश यही रहता है कि आप लोग चिल करें। सुबह सुबह करंट अफेयर की क्लास है, तकरीबन 20 25 50 करंट अफेयर लिख लो, फटाफट लिख लो, खत्म करो, और फिर एक अप्रोच जो भी है आंसर राइटिंग को लेकर। और आने वाले समय देखो 20-25 क्लास में ऐसे ही आंसर राइटिंग को लेकर लूंगा। जो आप लोग बोलते हैं सर डिस्कशन का मतलब क्या होता है, डिबेट का मतलब क्या होता है, डायलॉग का मतलब क्या होता है, या फिर आपसे आप लोग पूछते हैं ना कि सर क्रिटिकली एनालिसिस में कैसे लिखना है, या फिर आ, किसी भी वर्ड में एक्सप्लेन में कैसे लिखना है, तो ये सब चीजें जो है ना हम लोग कवर करेंगे। I hope you enjoyed this lecture guys, so thanks a lot guys for listening as usual, very patiently and peacefully. Bye bye, take care. कल फिर मिलते हैं सुबह सुबह 9 बजे, और हम लोग फटाफट क्या करेंगे जी, मन के हारे हार है, मन के जीते जीत, राइट। चलिए बढ़िया रिसू जी, बिल्कुल सही, thank you guys, thank you, thank you. कल फिर मिलते हैं सुबह सुबह 9 बजे करंट अफेयर की सीरीज में।